दोस्तों कई बार दाथ तूटने को हम काफी सामान्य घटना मान लेते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि दाथ का आधा तूटना या उसमें दराराना कोई सामान्य घटना नहीं है, ऐसी कई स्थितियां हैं जिन से दाथ तूट सकता है, जैसे कोई कठोर भोजन चबाना, आक को किसी प्रकार का दर्द महसूस ना हो, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दाथ का थोड़ा बहुत हिस्सा तूटने से दाथ की अंदरूनी नसें दिखाई नहीं देती, दाथ के अंदरूनी हिस्से में नसों के उतक और रक्त वाहिकाएं होती हैं, यदि इन में सूजन या ला और आवशकता पढ़ने पर इसका इलाज कर सकें, डॉक्टर आपके लक्षणों के आधार पर समस्या का पता लगाते हैं और आपके दाथ का परिक्षण भी करते हैं, भूजन के अलावा अपने दाथों के साथ किसी अन्य चीज़ को चबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए जैसे पेन और बोतल का धक्कन आदी, यदि आपको दाथ पीसने की आदत है तो उससे चुटकारा पाने के लिए डॉक्टर की मदद जरूर लें तूटे हुए दाथ के उपचार में दाथ के गायब हुए हिससे को एक विशेश प्रकार के पदार्थ के साथ भर दिया जाता है और यदि दाथ का बड़ा हिससा तूट गया है तो दाथ का एक आकार बना कर उसे दाथ की जगह पर लगा दिया जाता है इसे क्राउन कहा जाता है जैसे हड़ियां तूटने पर अपने आप जुड़ जाती हैं दांत ऐसा नहीं कर पाते यहां तक कि अगर समय पर इलाज ना किया जाए तो कुछ प्रकार की दरारें बढ़ने लग जाती है लगातार दरार बढ़ने के कारण अंत में पूरा दांत निकल भी सकता है तो अगर आपको भी ऐसी ही कोई परेशानियों का सामना करना पड़ता है तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर के पास जाएं और किसी अच्छे डेंटिस्ट से अपना इलाज करवाएं तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मीचे कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राहे लिखकर जरूर बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें साथ ही और भी ऐसी ही स्वास्तिवर्धक वीडियो देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें